हम दर्शकों, हर हर महादेव, आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं मित्रों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। मित्रों, आप सभी जानते हैं 8 मार्च को महाशिवरात्रि है। महाशिवरात्रि के इस महासंयोग पर शुक्रवार के दिन आपको क्या करना है, महादेव के संग मां पार्वती को भी प्रसन्न कर लेना है। शिवरात्रि के दिन को महादेव और मां पार्वती का मिलन का दिन यानी कि विवाह का दिन बताया जाता है। इसी के साथ में कुछ पौराणिक कथाओं में बताया जाता है कि यह दिन भगवान शिव के प्राकट्य का दिन है। इसके साथ ही यदि आप पूर्ण शिव परिवार को प्रसन्न करना चाहते हैं, अखंड सौभाग्य की प्राप्ति चाहते हैं, अपने पति की दीर्घायु चाहते हैं, उनकी लंबी उम्र चाहते हैं, उनके काम में उनकी बरकत चाहते हैं, घर में सुख समृद्धि चाहते हैं, चाहते हैं कि आपका वैवाहिक जीवन सुखमय बना रहे, सारी समस्याएं समाप्त हों, तो ऐसे में क्या करना है, जिस भी शिव मंदिर में भगवान शिव के समक्ष में माँ गौरी विराजमान हो, ऐसे मंदिर में जाकर आपको माँ गौरी के चरणों में एक चीज़ अर्पित कर देनी है और उसके बाद उस चीज़ को उठाकर वापस ले आना है और आपको प्रयोग करना है या फिर आप उसे रख भी सकते हैं अपने पास में। इससे क्या होगा, अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होगी और माँ पार्वती और भोलेनाथ का आशीर्वाद आप दोनों के जीवन में बना रहेगा। लेकिन उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही फ्री है, इसके लिए कोई भी पैसा या चार्ज नहीं होता है, तो आप सब्सक्राइब अवश्य करें। चलिए अब जानते हैं कौन सी है वह चीज़। आप सभी जानते हैं सुहाग की सामग्री। जी हाँ, सुहाग में क्या आता है, सिंदूर, चूड़ी, बिछिया, पायल, बिंदी। यह चीज़ आपको क्या करना है, माँ गौरी को समर्पित कर देना है। 16 श्रृंगार की सामग्री, उसमें से एक कोई वस्तु भी आप वापस ले आएं, चाहे तो सिंदूर ले आएं या फिर चूड़ियाँ ले आएं, उसे आप प्रयोग करें, पहने या फिर अपने पास रखें। अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होगी और वैवाहिक जीवन भी सुखमय होगा। दोनों पर भगवान शिव और माँ पार्वती का आशीर्वाद बना रहेगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।